नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे 5 नवंबर साल 2024 का राशिफल। हिंदू पंचांग के अनुसार नवंबर 5 2024 मंगलवार कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है और इस दिन राहु काल दोपहर दो बजकर पचपन मिनट से लेके शाम चार बजकर इक्कीस मिनट तक मान के चलें। सुबह के नौ बजकर पैंतालीस मिनट तक चंद्रमा वृश्चिक उपरांत धनु राशि पर संचार करेगा। और आप कोई भी Spiritual प्रोडक्ट shivaago डॉट कॉम या ओमजा डॉट कॉम से प्राप्त कर सकते हैं, बिल्कुल जेन्युइन, ऑथेंटिक, लैब सर्टिफाइड और साथ में अभिमंत्रित भी यदि आप चाहें तो। अब हम बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि के जातक, आज का दिन आपके लिए अनुकूल दिन है। घर के विभिन्न कार्यों में आप व्यस्त रखेंगे। कार्य क्षेत्र में सही समय पर सही निर्णय लेने से आपको सफलता मिलेगी। किसी भी कार्य को करने से पहले कार्यनीति तय करने के बाद ही काम आरंभ करें। नई नौकरी शुरू कर रहे हैं या तबादला हुआ है तो कामकाज को लेकर सतर्क रहें। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, किसी प्रकार की चिंता न करें। छात्रों के करियर से जुड़ी किसी समस्या का समाधान खोजने से उत्साह बढ़ेगा। धार्मिक कार्यों में आपका अच्छा योगदान रहेगा। नौकरी पेशा जातकों को मन के अनुसार मनचाहा काम न कर पाने से मन मायूस रहेगा। हिम्मत ना हारें और कोशिश करते रहें। विरोधी पक्ष आपके लिए परेशानी खड़ी कर सकता है। अजनबियों पर आसानी से भरोसा करने से बचें। जिस यात्रा के लिए आप काफी दिनों से प्रयास कर रहे थे उससे संबंधित कोई खुशखबरी मिल सकती है। व्यक्तिगत काम से ज्यादा व्यवहारिक कामों में रुचि रहेगी। आप वाणी और अपने व्यवहार से पार्टनर का मन मोह लेंगे। प्रेम संबंधों को छुपाकर रखने में ही भलाई है। अब हम बात करते हैं vrishabh राशि की। vrishabh राशि के जातक अपने आवश्यक कार्य को बहुत ही सोच समझकर करने के लिए कहूंगा। आज आपकी मेहनत रंग लाएंगी, लेकिन आपको थोड़ा सब्र करना पड़ेगा। आजीविका के क्षेत्र में चल रहे प्रयास फलीभूत होंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूती मिलेगी। बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए कामों में नयापन लाने की जरूरत है। कैरियर में किसी नए मिलने वाले मौके के लिए तैयार रहने की जरूरत है। सरकारी काम से जुड़े लोगों पर काम का बोझ बढ़ सकता है। महिलाएं विशेष रूप से अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। धार्मिक यात्रा की प्लानिंग भी कर सकते हैं। आपके खर्चे कम करने होंगे और निवेश अधिक करने के बारे में सोच विचार करना होगा।
आप संतान से संबंधित कुछ मामलों में धैर्य बनाए रखें, नहीं तो आपका कोई आपसी लड़ाई झगड़ा हो सकता है। आपको कोई परिचित आपसे धन उधार मांग सकता है। कुछ लोग ऑफिस के काम से किसी दूसरे शहर भी जाना पड़ सकता है। परिवार का कोई करीबी रिश्तेदार आज विशेष तौर पर आपसे मिलने घर आ सकता है। जीवन साथी के साथ रिश्तेदारी में जा सकते हैं। प्रेम जीवन जीने वाले को आज अच्छे नतीजे मिलेंगे। आपके लिए शुभ अंक होगा पाँच। अब हम बात करते हैं mithun राशि की। mithun राशि के जातक, कैरियर के हिसाब से आज आपका दिन बहुत अच्छा है। आपको जॉब वगैरह का अपॉइंटमेंट लेटर मिल सकता है। धन के मामले में शुभ समाचार प्राप्त हो सकते हैं। कारोबारी वर्ग को व्यापार में कुछ आधुनिक पैटर्न जोड़ने से मनचाही बढ़ोतरी मिल सकती है। नौकरी पेशा लोगों को छोटे छोटे प्रोजेक्ट पर अधिक ध्यान देने की जरूरत है। सक्रिय रहने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। कुछ लोगों को गैस और एसिडिटी की समस्या रह सकती है। गरिष्ठ पदार्थों का सेवन बिल्कुल नहीं करें। किसी नए काम की शुरुआत करने पर परिवार के सभी सदस्य आपसे खुश हो सकते हैं। मित्रों के साथ किसी बात को लेकर थोड़ी अनबन हो सकती है। पारिवारिक स्थितियां ठीक ठाक रहेंगी। सुबह घर से निकलते समय मंदिर में माथा टेक कर निकलें। अगर आप आराम से यात्रा करना चाहते हैं तो लंबी यात्रा के लिए अच्छी तरह से तैयारी कर लें। दूसरों की कई बातों पर तत्काल भरोसा न करें। शादीशुदा लोग एक दूसरे को बड़े ही रोचक तरीके से समझेंगे। प्रेम संबंधों में आपके प्रयासों के सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। आज के दिन आपका शुभ अंक होगा छह। हम बात करते हैं kark राशि की। kark राशि के जातक, आज धन से जुड़ी चिंताएं छूमंतर हो सकती है। कारोबारियों के लिए धन लाभ के योग बने हुए हैं। आज कार्य क्षेत्र में परिश्रम में कोई कमी नहीं आने दे। यदि आप कंपनी बदलने का मन बना रहे हैं तो इससे पहले खुद को तैयार करना होगा। आज आपके जीवन शैली में कुछ सकारात्मक बदलाव आएंगे। किसी विशेष कार्य करने के लिए प्रयास करते रहेंगे। आपको अच्छी सफलता मिल सकती है। नौकरी पेशा जातक कार्य करने में जल्दबाजी न करें और किसी अनुभवी व्यक्ति से चर्चा करते रहें। घरेलू खर्चा ज्यादा हो सकता है, साथ ही आमदनी के साधन भी मिल सकते हैं, इसलिए ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। व्यापारिक पार्टियों और मार्केटिंग संबंधी कार्यों के विस्तार पर आप ध्यान दीजिए।
कोई ऑफिशियल यात्रा करनी पड़ सकती है। महिलाएं आज ऑनलाइन कोई नई डिश सीखने की कोशिश करेंगी और उसे सफल में होगी। कुछ लोग जीवन साथी के साथ शॉपिंग पर जाएंगे। रिलेशनशिप के लिए बहुत ही अच्छा दिन और आपके लिए शुभ अंक होगा चार। हम बात करते हैं singh राशि की। singh राशि के जातक आज का दिन राजनीतिक क्षेत्रों से जुड़े लोगों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि उन्हें जन समर्थन के कार्यों से पूरा लाभ मिलेगा। आप भगवान के प्रति आस्था और विश्वास रखेंगे, जिसमें आप निसंकोच आगे बढ़ेंगे। आज भविष्य में निवेश को लेकर योजना बना सकते हैं। वित्तीय सलाह के लिए एक बुद्धिमान किसी मीन राशि से आप संपर्क कर सकते हैं। आज आपको अपने किसी काम को किसी परिजन के लिए कुछ पैसों का इंतजाम करना पड़ सकता है। किसी अपने के लिए ही करना पड़ेगा। बिजनेस के काम बहुत सावधानी से करने की जरूरत है। किसी नए कार्य को आरंभ करने में सफलता मिल सकती है। पढ़ाई में समय समय पर थोड़ा सा ब्रेक लेना फायदेमंद होगा। आज के दिन स्वास्थ्य से जुड़े किसी मामले में चुप रहना होगा। यदि आपने पहले किसी को धन उधार दिया था तो वो आज आपको वापस मिल सकता है। थोड़ी घबराहट और थकान रह सकती है, इसलिए उचित आराम भी लेना आवश्यक है। आज यात्रा मजेदार रहेगी, खासकर अगर एक अवकाश यात्रा है। बड़बोलेपन से बचें। बहुत सारे रोमांटिक अवसर आपके रास्ते में आ रहे हैं। शादीशुदा लोगों का गृहस्थ जीवन बढ़िया रहेगा। आपके लिए भाग्यशाली अंक है नौ। हम बात करते हैं kanya राशि की। kanya राशि के जातक आज नियमों का अनदेखा न करें और परिश्रम पर पूरा भरोसा रखें। कोई आपसे लिया हुआ उधार समय पर पहुंचाकर भरोसा बनाए रखेगा। जिन लोगों की इलेक्ट्रॉनिक सामान की दुकान है उनको अच्छा मुनाफा मिलेगा। ऑफिस में कोई अपने कॉन्टैक्ट्स के चलते आपके लिए चीजें आसान कर सकता है। आज रात स्वादिष्ट भोजन का आनंद लें और सुबह को जल्दी उठें। आप एक मज़ेदार यात्रा कर सकते हैं। यात्रा के दौरान बहते पानी से आप बिल्कुल दूर रहें। काफ़ी बिजी दिन रहेगा। आपके पास कई काम होंगे जिनमें से आपको कुछ ज़रूरी काम की शुरुआत करनी होगी और उन्हें अंतिम रूप देना होगा।
आज का दिन आपके लिए ढेरों नए अवसर लेकर आया है। आपकी कड़ी मेहनत का परिणाम आज मिल सकता है। आप उत्साहित महसूस करेंगे। इस राशि के व्यवसाय से जुड़े लोगों को उम्मीद से अधिक धन लाभ होगा। सामाजिक स्तर पर आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। किसी काम में माता पिता की ली गई सलाह आपके लिए लाभदायक होगी। आप कुछ नए दोस्तों से मिलेंगे जो आपके जीवन में कुछ नया बदलाव करेंगे। आज घर पर आपके रिश्ते को लेकर बातचीत हो सकती है। ज्यादा घमंड नहीं करें, नहीं तो नुकसान आपको ही है। आप अपने प्रिय से दिल की बातें शेयर कर सकते हैं। शादीशुदा लोग अपने रिश्ते में काफी अच्छा महसूस करेंगे। आज आपका शुभ अंक होगा पांच। अब हम बात करते हैं tula राशि की। tula राशि के जातक लोकप्रियता के साथ साथ जनसंपर्क का दायरा भी बढ़ेगा। जो काम रुके हुए हैं या कुछ समय से अधूरे रह गए हैं वे पूरे होंगे। इस समय केवल अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करते रहें। किसी संस्था से जुड़ने का अवसर मिल सकता है। नियमित दिनचर्या बनाए रखना आपके लिए बहुत आवश्यक। कारोबारियों को लाभ मिल सकता है। कार्यक्षेत्र में आप जो मुकाम हासिल करना चाहते हैं उसे पाने के लिए आज पूरी शिद्दत से प्रयास करें। ऑफिस में सहयोगी आदि से अच्छा व्यवहार करें। ऐसा करना रिश्तों को मजबूत करेगा। अगर आपको पीठ दर्द है, दूर करने के लिए फिजियोथेरेपी की सहायता लें। लंबी दूरी की यात्रा पर जाने से पहले सभी आवश्यक दस्तावेजों को साथ में रखें। कारोबारियों को तो लाभ मिलेगा ही। आपके स्वभाव में विनम्रता और विवेक जैसे गुण आपके व्यक्तित्व को और निखारेंगे। आज के दिन कोई भी योजना बनाने से पहले गंभीरता से विचार कर लें, अन्यथा कुछ गलतियां हो सकती हैं। जीवन साथी के साथ एक बहुत जरूरी बातचीत आज होगी। अगर प्रेम संबंध की बात करें तो परिजनों की सलाह लेने में कोताही बिल्कुल नहीं बरतें। आपके लिए शुभ अंक होगा एक। हम vrischik राशि की बात करते हैं। vrischik राशि के जातक आज प्रसन्नता दिलाने वाला दिन है। आप नौकरी में अपने जरूरी कामों को समय से पूरा करेंगे और इससे अधिकारी भी आपकी तारीफ करते नजर आएंगे। लेकिन आपको अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाना होगा। यदि उनमें आपने ढील बरत दी तो आपको समस्या हो सकती। व्यवसाय में आप कुछ अन्य लोगों को भी शामिल कर सकते हैं, जिससे आपके सभी काम समय से और आसानी से पूरा हो पाएंगे।
आपको लेन देन के मामले में किसी बात को स्पष्ट रखना होगा, नहीं तो बाद में वो समस्या बन जाएगी। प्रॉपर्टी से जुड़े काम में फायदा होगा। सहकर्मी आपको व्यवसाय से जुड़ी कुछ अच्छी जानकारी दे सकता है। किसी पर कोई अहम जिम्मेदारी न डालें। नौकरी पेशे से जुड़े लोग अधिकारियों और सहकर्मियों से मधुर संबंध रखें। थकान और निद्रा जैसी समस्या हो सकती है। अपनी प्रॉपर्टी देखने के मकसद से आज बाहर जा सकते हैं। किसी का सकारात्मक व्यक्तित्व आप में उत्साहित करने वाला परिवर्तन लाएगा। नवविवाहित लोगों के लिए आज का दिन बहुत खुशियों से भरा रहेगा। रिलेशनशिप के लिए आज का दिन काफी अच्छा है। आपके लिए शुभ अंक होगा एक। अब हम बात करते हैं dhanu राशि। dhanu राशि के जातक, आपको डूबी हुई रकम प्राप्त हो सकती है, प्रयास करें। आज का दिन आपके लिए किसी नए बिजनेस करने के लिए अच्छा है। शिक्षा और कंसल्टेंसी से जुड़े लोगों के लिए बहुत ही अच्छा दिन है। आपके प्रोफाइल के आधार पर बड़े मौके बनते हुए दिख रहे हैं। आपका कोई रुका हुआ प्रोजेक्ट पास हो जाएगा। इस राशि के छात्र अपनी पढ़ाई में कुछ नए बदलाव करेंगे, जल्दी सफलता मिलेगी। किसी उच्च अधिकारी से मिलकर अपनी समस्या के समाधान पर बात करेंगे। आपको अपने गुस्से को कंट्रोल में रखना चाहिए। नए लोगों से मुलाकात भविष्य के लिए लाभदायक होगी। आज छोटी दूरी की यात्रा पर जाने की योजना बनेगी। आज आपका साथी किसी महत्वपूर्ण कार्य में आपका साथ देगा। आपका लव पार्टनर आपकी सराहना कर सकता है। आज आपका शुभ रंग होगा खाकी और शुभ अंक होगा सात। हम बात करते हैं makar राशि। makar राशि के जातक आज स्थितियां आपके पक्ष में अनुकूल रहेंगी। व्यापार में आज आपका काम सही ढंग से होगा। जो लोग कुछ समय से आपके खिलाफ थे वे भी अब आपके पक्ष में आएंगे। दिखावे के लिए अधिक खर्च या उधार लेने की स्थिति से बचें, अन्यथा आर्थिक स्थिति गड़बड़ हो सकती है। makar राशि के जातक धन के मामले में तो वैसे तो लाभ की स्थिति है। बड़ा निवेश करने से पहले अच्छे ढंग से विचार अवश्य कर लें।
व्यवसायिक पार्टियों के साथ संबंधों को और मजबूत बनाएं। बहुत समय से रुके हुए किसी कार्य को बनाने की चेष्टा करें। नौकरी पेशा लोग अपने कामों को लेकर पूरी तरह से जिम्मेदार रहें। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। फाइबर वाली चीज़ों को अपने भोजन में बढ़ाएं और साथ ही तरल पदार्थ का सेवन करें। अगर आपका खुद का बिजनेस है तो आपको कोई सामान लेने के लिए बाहर जाना पड़ सकता है। भाई बहनों के साथ रिश्तों में मजबूती आएगी और उनकी मदद के लिए हमेशा तैयार रहेंगे। मित्रों के साथ कहीं बाहर जाने की योजना बनेगी। आज के दिन आपको अपनी जिद के कारण परेशान होना पड़ सकता है। आप दूसरों को जितना ज़्यादा महत्व देंगे, आपको भी उतना ही महत्व मिलेगा। विवाह संबंधित जानकारी के लिए किसी ज्योतिष से मिलने की संभावना है। जो लोग शादीशुदा हैं उन्हें अच्छे संदेश मिले। आपके लिए शुभ अंक होगा छह। हम बात करते kumbh राशि की। kumbh राशि के जातक आपके कमाई के जरिए बढ़ सकते हैं। व्यवसाय में आज भाग्य पूरी तरह से आपके पक्ष में है। आपके द्वारा किया गया प्रॉपर्टी डील शानदार रहेगा। अच्छा मुनाफा मिलेगा। नौकरी पेशा व्यक्तियों को भी कोई प्रमोशन या लाभदायक ट्रांसफर मिलने के योग हैं। आपके सामाजिक कार्यों में रुचि बढ़ने से आपका मन काफी प्रसन्न रहेगा। आप संतान की समस्या को लेकर परेशान रहेंगे। आप किसी काम को बेहतर बनाने के लिए पूरा दिन लगा देंगे, जिसके बाद आप अपने कामों की ओर ध्यान नहीं दे पाएंगे। स्वास्थ्य के प्रति अलर्ट रहिए और यात्रा कर रहे हैं तो कहीं पे भी ज़्यादा देर ना रुकें। पुराने वाहन को नए के साथ बदलने के लिए आप जा सकते हैं। आप अपनी क्रिएटिविटी से अपने गृहस्थ जीवन को खुशनुमा बनाएंगे। जो लोग रिलेशनशिप में अपने प्यार को लेकर काफी सजग रहेंगे। आपके लिए शुभ अंक होगा नौ। आज के दिन घर और बाहर दोनों जगह तालमेल बनाना है, तभी रिश्ता अच्छे से चल पाएगा। आपके लिए शुभ अंक होगा नौ। अब मीन राशि की बात करते हैं। मीन राशि के जातक आज किसी को उधार दिया हुआ पैसा वापस मिल सकता है। अच्छी बार्गेनिंग के कारण किसी चीज को कम से कम दाम पे खरीद सकेंगे।
कारोबार में आ रही रुकावटों और परेशानियों पर काबू पा लेंगे। कार्य क्षेत्र में आपको काम के लिए वाहवाही मिलेगी। नौकरी में बदलाव के लिए आप सोच सकते हैं। किसी काम को शुरू करने से पहले अपने माता पिता का आशीर्वाद अवश्य लें। पूरा दिन नेगेटिविटी से दूर रहेंगे। आपसे कोई अपरिचित बात करेगा, जिसके बाद उससे आप अच्छा प्रभाव जो है वो आप पर पड़ेगा। आवश्यक धन का उपयोग या दुरुपयोग नहीं करना है। लोग आपके कार्यों की सराहना करेंगे, आपसे कुछ सीखेंगे भी। सामाजिक और राजनीतिक संबंध काफी अच्छे रहेंगे और आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। आपके प्रयासों से आपका स्वास्थ्य अच्छा बनेगा। किसी दूसरे शहर में रहकर रिश्तेदार से मिलने के लिए ड्राइव करके जाना काफी रोमांचक रहेगा। एक नया और महत्वपूर्ण व्यक्ति आपके जीवन में कदम रख सकता है। आज आपके शत्रु आपसे दोस्ती यहाँ बढ़ा सकते हैं। लव मेट्स आज बाहर डिनर पर जा सकते हैं। किसी असहाय व्यक्ति की मदद में इलाज कर सकते हैं। घरेलू जीवन के लिए समय अत्यंत श्रेष्ठ है। आपके लिए शुभ अंक होगा चार। तो धन्यवाद। आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।